आज तक देश का सबसे ज्यादा देखे जाने वाला चैनल, इस वक्त करोड़ों की तादाद में लोग आपको लाइव देख रहे हैं। आपको भी ये मालूम है कि देश की अल्पसंख्यक समुदाय में इस वक्त एक भय है, एक खौफ है, अलग-अलग वजहों से। उन्हें लग रहा है कि अभी मैं जब यहाँ पे आ रहा था, जो हमारे साथी थे उन्होंने कहा कि मैं तो दस्तावेज ढूंढ रहा हूँ, अब तो NRC में हमें ढूंढना पड़ेगा। अल्पसंख्यक समुदाय से थे। जो देश की माइनॉरिटी कम्युनिटी के लोग इस वक्त आपको देख रहे हैं, देश के गृह मंत्री के तौर पे उनको आप क्या संदेश देना चाहेंगे?
मैं अभी भय दूर किए देता हूं। इस देश में जो मूल भारत के नागरिक है वो चाहे किसी भी धर्म का हो, किसी को डरने की जरूरत नहीं है। NRC एक्सरसाइज आपको कभी भी बार नहीं करेगी, सरकार इसकी पूर्ण व्यवस्था करेगी और विशेषकर माइनॉरिटी के लिए हम विशेष व्यवस्था करेंगे, क्योंकि ये भय फैलाया गया है। किसी को डरने की जरूरत नहीं है, किसी को भी प्रताड़ित करने के लिए इनको नहीं निकाला जाएगा। मगर ये देश ऐसे नहीं चलता कि सीमाओं का खुला छोड़ दो, जिसको आना है वो आए, जो घुसपैठी है उनको जरूर जाना चाहिए। और मैं मानता हूं कि उन्होंने स्वतः कह देना चाहिए कि हम गलती से आ गए, हमें वापस भेजने की व्यवस्था करें।
नहीं, पर अमित शाह साहब, आप कहते हैं कि घुसपैठियों को हम बाहर कर देंगे। जब आप प्रचार में जाते हैं आप उनको दीमक कहते हैं, टर्माइट कहते हैं। पूरे साउथ एशिया में एक ही देश है जिससे हमारे रिश्ते इस वक्त अच्छे हैं।
नहीं, देखिए, पहले दीमक की मैं स्पष्टता कर दूं, क्योंकि बहुत चलाते हैं, विशेषकर अंग्रेजी मीडिया के लोग। मैंने, मेरा पूरा वाक्य था, मैं आज देश की जनता को कहना चाहता हूं, इस देश के अंदर गरीबी है, इस देश के अंदर बहुत जनसंख्या है, और जब कोई बाहर से रोजी रोटी के लिए यहाँ घुस कर आता है तो हिंदू और मुसलमान दोनों की रोजगारी की संभावनाओं पर वो असर करता है। इस देश के मुस्लिम नागरिकों की रोजगारी की संभावनाओं पर भी वो असर करता है। इस देश की सुरक्षा को भी वो चिंतित करता है, क्योंकि गरीब आदमी होता है वो एन के प्रकार अपने जीवन का निर्वहन करता है, तो किसी का हथियार बनने की ज्यादा संभावना होती है। तो सिर्फ हिंदुओं के लिए नहीं, मुसलमानों के भी रोजी रोटी के लिए ये जो आ रहे हैं खतरा है। इस दृष्टि से मैंने कहा था कि हमारी पीढ़ियों की रोजी रोटी की और व्यवसाय की व्यवस्था के लिए ये घुसपैठिए दिमाग है। और मैं आज भी कह रहा हूं कि हिंदू और मुसलमान दोनों के लिए ये जो घुसपैठिए आते हैं वो खतरा है, और रोजी रोटी की व्यवस्था के लिए, देश की सुरक्षा के लिए।
ऐसा लग रहा है कि
और देश ने कभी भी इतने हल्के से सिटीजनशिप को नहीं लेना चाहिए। दुनिया में कोई देश जो हमें नसीहत देते हैं उनको मैं पूछना चाहता हूं, बोलो भारत से कितने लोगों को स्वीकार करने के लिए आप तैयार हैं, हम भेज देते हैं कल, अगर वो स्वीकार करें तो।
ऐसा लग रहा है कि बांग्लादेश की सरकार आपसे नाराज है। दो मंत्रियों ने आना था, उनका कैंसिल करना पड़ गया, उनको उन्होंने काम नहीं आया।
नहीं नहीं, उन्होंने तो कहा कि हम स्वीकार कर लेंगे, उन्होंने तो कहा हम स्वीकार करेंगे, उन्होंने जिम्मेदारी ली है, आज ही स्टेटमेंट आया। नाराजगी वो तो ये प्रक्रिया को साहजिकता से ले रहे।